दोस्तों रेफ्रिजरेटर का यूज़ तो हम सब अपने घरों में साल भर करते हैं गाइस, लेकिन गर्मी के सीज़न में तो इसका यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और रेफ्रिजरेटर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। लेकिन गाइस रेफ्रिजरेटर से जुड़ी हुई कुछ डाउट्स होते हैं, सभी के कुछ कन्फ्यूजन्स होती हैं, उन क्वेश्चन के आंसर चाहिए होते हैं सबको। सो गाइज आज के वीडियो में उन सभी क्वेश्चन के आंसर्स आपको मिलने वाले हैं गाइज। जैसे कि गाइज कहा जाता है कि हमें रेफ्रिजरेटर को 24 घंटे ऑन रखना चाहिए और अगर हम इसे ऑफ करते हैं तो इसके ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। एंड इसके अलावा और भी कई सवाल हैं जिनसे रिलेटेड बात हम करेंगे वीडियो में कंप्लीट। बट गाइज उससे पहले एक बात कहना चाहूँगा, अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करें, आपका सपोर्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें। एंड दोस्तों नेक्स्ट डाउट की बात करें तो जब कभी हम घर से बाहर जाते हैं तो ऐसे में हमारे मन में डाउट रहता है यार कि हम बाहर जा रहे हैं तो फ्रिज को ऑन करके जाएं या ऑफ करके फ्रिज को बाहर जाएं। एंड हमें अपने रेफ्रिजरेटर को 24 आवर्स के लिए ऑन रखना चाहिए या बीच में बंद भी करना चाहिए या रात को सोते समय में हमें रेफ्रिजरेटर को बंद कर देना चाहिए। ये सभी कॉमन डाउट्स आपके मन में आते हैं गाइस, और जो भी रेफ्रिजरेटर यूज़ करते हैं तो ये डाउट्स होते हैं। सो, दोस्तों बात करें फर्स्ट डाउट की कि जब हम घर से बाहर जा रहे होते हैं तो ऐसे में फ्रिज को ऑन रखना चाहिए या ऑफ कर देना चाहिए। तो गाइस आपको ऐसे में अपने फ्रिज को ऑन रखना चाहिए जब भी आप मार्केट जा रहे हो या कि कहीं और भी आप जा रहे हो तो फ्रिज को आपको ऑन करके जाना चाहिए। हाँ, उसका टेम्परेचर कूलिंग वगैरह आप कम करके जा सकते हो। गाइस मतलब कि जब भी आप फ्रिज को लौट के आके ऑन करते हो तो उसमें कूलिंग बनाने के लिए टाइम लगता है, जल्दी से फ्रिज कूल नहीं होता है, तो आपको इसे धीमा करके चले जाना चाहिए मार्केट वगैरह। और जब आप रिटर्न आओगे कम टेम्परेचर रहेगा और जो भी उसका टेम्परेचर हो वो एडजस्ट कर लेता है। क्योंकि गाइस जो आजकल के रेफ्रिजरेटर वगैरह में कंप्रेसर लगे हुए हैं वो उनमें ऑटो कट फीचर होता है, तो जब कूलिंग प्रॉपर हो जाती है तो उसके बाद कंप्रेसर ऑटो कट हो जाता है, उसके बाद ज़्यादा बिजली नहीं रखती है गाइस। और अगर आप बचाने के चक्कर में कर रहे हो और वापस से जब लौट के आओगे तो फिर से रेफ्रिजरेटर उतना एफर्ट करेगा और उसके बाद में आपको कूलिंग मिलेगी, तो इसलिए आपको फ्रिज को ऑन करके ही जाना चाहिए, आप टेम्परेचर जो है नॉर्मल कर सकते हो। गाइस अगर हम अपने फ्रिज को बार-बार बंद करते हैं, बहुत बार इसको बंद करते हैं, तो ऐसे में जब वापस से फ्रिज को चालू करते हैं तो कंप्रेसर पे ज़्यादा लोड पड़ता है बार-बार, ऐसे में आपका फ्रिज ख़राब होने के चांसेस होते हैं गाइस। सो अननेसेसरी गाइस हमें बार-बार फ्रिज को ऑफ नहीं करना चाहिए क्योंकि कंप्रेसर पे बहुत ज़्यादा लोड पड़ता है ऐसे में, और इसे कंटिन्यू चालू रखना चाहिए।
एंड गाइस बात करें नेक्स्ट डाउट की कि रात में क्या हमें अपने फ्रिज को बंद कर देना चाहिए या फिर इसे रात भर चालू रखना चाहिए। तो गाइस बता दूं कि आपको अपने रेफ्रिजरेटर को बंद करने की ज़रूरत नहीं है रात में, और आपको इसे रात में भी चालू रखना चाहिए। एंड अब बात करें गाइस एक अदर केस की कि अगर आप हफ्ते या महीने के लिए कहीं बाहर जा रहे हो और ऐसे में घर पे कोई नहीं, तो ऐसे केस में फिर आपको क्या करना चाहिए। सो, ऐसे में अगर आपके एरिया में वोल्टेज फ्लैक्चुएशन बहुत ज़्यादा होता है और इलेक्ट्रिसिटी वगैरह बहुत ज़्यादा कट होती है, तो ऐसे में आपको रेफ्रिजरेटर को बंद करके जाना चाहिए। और अगर इलेक्ट्रिसिटी कट नहीं भी होती है तो आप अगर लंबे पीरियड के लिए बाहर जा रहे हैं तो ऐसे में आपको फ्रिज को बंद कर देना चाहिए। वापस से जब आओगे तब फिर आप उसको ऑन कर सकते हैं। सो गाइज ऐसे में अगर आप बार बार बंद करते हो फ्रिज को तो फ्रिज में ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं और फूड जो रखा होता है फ्रिज में वह भी ख़राब हो सकता है। तो ऐसे में आपको फ्रिज को कंटिन्यू ऑन रखना चाहिए। दोस्तों जब भी आप अपने रेफ्रिजरेटर को कंटिन्यू ऑन रखते हो तो इसकी सर्विस भी बढ़ जाती है, ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती है और आपका फ्रिज सालों साल चलता रहता है और इसके ख़राब होने के चांसेस नहीं होते हैं। सो होप गाइज आपके सभी डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे और इसके बाद भी अगर आपका कोई और डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके आप हमें पूछ सकते हो। एंड गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की वीडियो अपडेट्स के लिए गाइज। और बात करें अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसके वो अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करें। So thank you so much to watch this video. See you in the next video. Till then bye.